अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back to your online class. Urdu में आज से हम स्टार्ट करेंगे टी वन का सिलेबस। टी वन में आज करेंगे Lesson no. 4, बुढ़िया का दिया। बुढ़िया यानी कि बूढ़ी औरत, दिया यानी कि चिराग। नए अल्फाज के तारुफ़: बुढ़िया, परदेसी, झाड़ू, महलों, अफाक, मलाहों, चटपटा। सच्ची बात, अल्लाह उनको दोस्त रखता है जो दूसरों पर रहम करते हैं, एहसान करते हैं और उनकी भलाई चाहते हैं, तो अल्लाह उनसे दोस्त रखते हैं। यह आया कुरान की एक आयत है जो कहते हैं कि अल्लाह उनसे दोस्त रखते हैं जो दूसरों पर रहम करते हैं, दूसरों पर एहसान करते हैं और दूसरों की भलाई चाहते हैं। तो अल्लाह से दोस्ती रखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? दूसरों पर रहम, अगर कोई चाहते हैं कि अल्लाह उससे दोस्ती रखे, अल्लाह उससे दोस्त रखे, तो उसे दूसरों पर रहम करना चाहिए, दूसरों की भलाई करना चाहिए, दूसरों पर एहसान करना चाहिए। ज़रा बूझिए, ऊँट के बैठक हिरन की चाल, अजब है जानवर दुम है न बाल। पांच हरूफ का जानवर, मीम से शुरू और कीफ पर ख़त्म। तो ये कौन सा जानवर है? मेंढक। मीम ये नून डेकिब मेंढक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो नज़म है बुढ़िया का दिया, ये अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है। चटपटे के वक्त घर से एक मिट्टी का दिया एक बुढ़िया ने सिरे राह ला के रोशन कर दिया, ताकि राहगीर एक और परदेसी कहीं ठोकर न खाए, राह से आसान गुजर जाए हर एक छोटा बड़ा। ये दिया बेहतर है उन झाड़ों से और फानूस से, रोशनी महलों के अंदर ही रहे जिनकी सदा। तो अल्ताफ़ हुसैन हाली कहते हैं कि चटपटे के वक्त, यानी कि शाम का जो अंधेरा होने वाला होता है उस वक्त, शाम के अंधेरे के वक्त एक बुढ़िया ने अपने घर से एक मिट्टी का दिया ला के सिरे राह रोशन कर दिया, यानी कि रास्ते पे लाकर उसने रोशन कर दिया, ताकि राहगीर, यानी कि राहगीर जो रास्ते पे चलने वाले हैं और परदेसी जो बाहर के आए हुए लोग हैं, ठोकर न खाएं, ताकि राहगीर और परदेसी ठोकर न खाएं, उन्हें ठोकर न लगे। राह से आसान गुजर जाए हर एक छोटा बड़ा, और हर एक छोटा बड़ा जो उस राह से जा रहे हो उनको ठोकर न लगे और वो आसानी से उस रास्ते से गुजर सके। उस बूढ़ी औरत ने एक मिट्टी का दिया ला के रोशन कर दिया है।
और अल्ताफ़ हुसैन हाली कहते हैं कि ये जो मिट्टी का दिया है, जो बुढ़िया ने सिरे राह ला के रोशन किया है, वो उन महलों के झाड़ू और फानूस से बेहतर है। यानी कि महलों में जो बड़े बड़े लाइट्स हैं, फानूस यानी कि कंदिल जो शम्मेदान होते हैं, जिनमें बहुत सारे शम्मे जल रहे होते हैं, उनसे तो बुढ़िया की ये मिट्टी का दिया बेहतर है। क्यों? क्योंकि ये इन झाड़ुओं से और फानूस से सिर्फ़ महलों तक ही रोशनी महदूद रहती है, यानी कि सिर्फ़ महलों में रोशनी होता है और रो, रोशनी बाहर नहीं पड़ते हैं। घर निकल कर एक ज़रा महलों से बाहर देखे, है अंधेरा गुप दरो दीवार पे छाया हुआ। और कहते हैं कि अगर कोई उन महलों से बाहर निकल के देखे तो क्या है, महलों के बाहर बहुत ही अंधेरा है, गुप अंधेरा है, दर दीवार पे छाया हुआ, यानी कि हर जगह अंधेरा छाया हुआ है। सुरखरू आफाक में वो रहनुमा मीनार है, रोशनी से जिनके मलाहों के बेड़े पार है। सुरखरू आफाक यानी कि आफाक यानी कि जहाँ पे ज़मीन और आसमान को मिलता हुआ वो होता नहीं है, पर हमें ऐसा लगता है कि जहाँ पे ज़मीन और आसमान का किनारा, यानी कि आसमान का किनारे जहाँ पे ज़मीन और आसमान हमें मिलता हुआ नज़र आता है, उसे हम कहते हैं आफाक। सुरखरू आफाक में वो रहनुमा मीनार है, रोशनी से जिनके मलाहों के बेड़े पार है। यानी कि सुरखरू यानी कि कामयाब, इज़्ज़त यानी कि काबिल। सुरखरू आफाक में वो रहनुमा रहनुमा यानी कि रास्ता दिखाने वाला मीनार है, रोशनी से जिनकी मलाहों यानी कि कश्ती चने चलाने वाले को हम कहते हैं मलाह के बेड़े पार है। यानी कि समंदरी जहाज़ के जो काफ़िले आ रहे हैं, जो बहुत दूर से आ रहे हैं, उनके लिए ये जो दिया है वो क्या है, एक मीनार है, यानी कि ये बेहतर है जो इन मलाहों के बेड़े पार करते हैं, यानी कि जो उनको रास्ता दिखाते हैं। सुर्ख सुर्ख रू आफाक में वो रहनुमा मीनार है, रोशनी से जिनके मलाहों के बेड़े पार है। इज़्ज़त के काबिल है वो रोशनी की, जिसकी रोशनी से मलाहों के बेड़े पार है। किश्ती चला चलाने वाले जो है उनके कश्ती पार होता है जिसकी रोशनी से, यानी कि उसकी रोशनी से राहगीर को यानी कि रोशनी मिलती है, तो वो कामयाब है, वो इज़्ज़त के काबिल है। तो यहीं पे हमारा नज़म ख़त्म होता है। आप मानी याद कीजिए, ये आप अपने कॉपी पे नोट करेंगे और लर्न भी करेंगे। सिरे राह यानी कि रास्ते में, राहगीर रास्ते पर चलने वाला, दिया चिराग, चटपटा शाम का अंधेरा, आफाक उफ़ुक़ की जमा आसमान के किनारे। यहाँ तक आप लर्न करेंगे और कॉपी पे भी नोट करेंगे। आज इतना ही, खुदा हाफिज़।